कि नमस्कार मैं दॉक्टर राजीव सिंग कंसल्टेंट फिजिए थर्पिस्ट नुबल मल्टी स्पेसिलिटी होस्पिटल आप सभी का स्वागत करता हूं आज जिस विशेव पे हम चर्चा करेंगे वह है बैक पैन बैक पैन आम आम तोर पर ये देखिए एक मोटी भासा है मोटी सब्द का इस्तमाल करते हैं कोई भी कमर में दर्द हुआ तो हम देगे कि आज हम यह समझेंगे कि बैक एक कई तरीके से होते हैं में एक जो बहुत ही खास तरीके को होता है उसका नाम है पारिफार्मिस सिंड्रोम जब हम बात करते हैं तो वह आपके डिस्क बल्च और आर्थ्राइटिस जो की लंबो साइकरल एरिया होता है उनसे काफी यह अलग है वह मिलता जुलता है आपके श्याटिका पेंसे लेकिन यह उससे बिल्कुल भी अलग है तो यह हम समझते हैं कि कैसे अलग है सबसे पहले हम रिड की हड़ी की बनावट देखेंगे तो रिड की हड़ी में कुल चार या पांच भागों में उसको हम बाढ़ते हैं पहला जो अबतर होता है शर्वाइकल बोलते हैं जो कि हमारा गर्दन को रिप्रिजेंट करता है कि नीचे घ्रेंट बने। होता हैं तीसरा जो हिस्सा होता है वो है लंबर रीजन होता है लंबर सीधना जो हमारे कमर के ऊपरी भाग और नीचे भार को सैक्रवी रीजन बोलता हैं और उसके सबसे नीचे स्बुछ Biz फॉए बाक को किन इन पांच भागों में हम रीड की हडियों को बाड़ते तो जो हमारा सबसे उपर का हिस्सा होता है सर्वाइकल का और जो नीचे का हिस्सा होता है लंबर यह सबसे ज्यादा मूव्मेंट वाले हिस्सा होते हैं हमारे रिड की अडियों में तो जो सबसे ज्यादा मूव होता है सबसे ज्यादा यूज उसी का होता है और उसमें आर्थ सिंड्रोम। एक एक समस्य को हम बोलते हैं जो कि हमारे ग्लुटियल रीजन में जो हमारे उट्टे के जो हिस्से होते हैं उसमें दर्ध होता है ऐस्ड बॉसक्ण की हमेरे नीचे वाले इक चेंड्डियूंती स्टाइक वहां से निकलके जो हमारे कूले में जो पैर का उपर वाला हिस्सा हड़ी होता है उसको हम बोलते हैं फीमर तो फीमर के जो एक हिस्सा होता है greater trochentra और अपनी जो रीड किया स्ब्सक्राइब के नीचे वाला हिस्सा होता है सैक्रम तो वहां से एक मसल निकलती है और वो ऐसे जाकी greater tochentra में ज तो यह जो श्याटिक नर्फ और यह जो पारिफामिस की जो बनावट है वह इनाटमिकल हम इसकी बात करेंगे तो क्योंकि एक साथ चलते हैं और कई बार यह 90% लोगों में यह मालीजी अपना पारिफामिस मसल हो गया और यह श्याटिक नर्व है तो यह नबबे परसंट हो गई है या कभी कोई इंजूरी लगी हो तो चांसेज हैं कि यह नर्व को यह कंप्रेस करेगी स्याटिक नर्व को जब यह स्याटिक नर्व को कंप्रेस करेगी तो हमें जो प्रॉब्लम फील होगा जो पेन लगेगा वह एकदम हुब हो हमें लगेगा कि यह डिस्क का पे पुरेड की हड़ी में समस्याना होकर ये नीचे मांस पेशों की समस्या बन जाती है तो इसको हम आम तोर पर देखेंगे कि ये किस-kis वज़े से होता है इसकी कारणों पर हम चर्चा करेंगे इसके मुख्यता तीन ये चार कारण कह सकते हैं, सबसे पहला जो कारण है इसकी बनावट है, जो मसल और नर्फ का जो एक सांथ रिलेशन है, जो अटेच्मेंट होता है, वो इनकी एक बनावट होती है, क्योंकि सांथ सांथ चलते हैं तो अगर एक मसल में इंजूरी हो जाए तो वो नर्व को भी कंप्रेस करती है, दूसरा है डारेट का भी ब्लो हुआ हो, इंजूरी होई हो, और कुछ समय के बाद जो हमारी पारिफरमिस मसल है, वो हाइपर ट्रॉफीड हो जाए, हाइपर ट्रॉफीड मतला वो उसकी नॉर्मल जो कंटूर होनी चाहिए, जैसे य रणिंग में और जो जमपर होते हैं उनको, क्योंकि उनका ट्रेनिंग ऐसा रहता है कि वो पारिफरमिस मसल टाइट होने के वाज़े से यह नर्म में कंप्रिशन होता है, तो इसके लक्षन क्या होंगे, हम यह कारणों का पता चलिए, अब यह कैसे कहेंगे कि यह कमर एक्सराइज जब करेंगे या उसके बाद जब यह दर्द सुरू होगा, और कई केसे में यह रात में भी पेन होता है, और यह हमारा जो दर्द है यह अपने जांग के पीछे के हिस्से से लेके यह पिंडिलियों पिंडिलियों इस लेके पैरो तक भी इसका दर्द आता है, तो इसको हम कैसे डिफ्रेंशेट करेंगे कि यह आपका दर्थ जो है यह पारिफॉर्मी सिंड्रोम की वज़े से हो रहा है कमर जो नीचे का दर्थ जाता है स्याटिक की तरह जो हमें पेन फील होता है या फिर वाकवी में डिस्क होड़ आपस है तो कुछ दो तीन टेस्ट हो पारिफॉर्मी सिंड्रोम में यह दर्थ नहीं बढ़ता है फिर एक टेस्ट होता है जिसमें हम इस मसल को अपने हीप को पैर मोड़ेंगे थोड़ा बाहर की तरफ ले जाएंगे और फिर उसको मोड़ते हुए अंदर जब खीचेंगे तो वह जो पारिफॉर्मी समसल होता ह उसको जब हम स्ट्रेच करेंगे उस पर दबाव देंगे तो वह दर्थ हमारा बढ़ जाता है तो यह हम दोनों चीजों को डिफ्रेंशेट ऐसे करेंगे कि जो हमारा जो डिस्क प्रलैप्स वाला पेन है वह उपर एसलर में पॉजिटिव रहता है इसमें निगेटिव रहत है तो उसके वज़ेसे यह होता है अब हम जो बात करेंगे फीजियो थरपी में की फीजियो थर्पी से हम सब्सर जरूरी है उन 3 चीजों पर द्यांने की वह प्ली ताइट मसल्स हम उसको प्राइचिंग करेंगे अपने गलूटीयल मसल के साथ अब जो 30 के हमारे पीछे की म मुशल होते हैं जिसे हम हम इस हमाहरा हीप मसल होता है उनको हम स्ट्रेचिंग करेंगे प्रॉपरी करेंगे कि आके OF करेंगे अपना ताकि उस पॉज़ा की सिर्टिक مर्य नर्व наж उस मसल जो श्याटिक नर्फ के ऊपर और नीचे की जो मसल्स होती है मेंली हम पारिफार्मिस ग्लूटियल और जो भी थाइस को बाहर के लिए जाने वाली मसल्स होती हैं उनको हम इस तरीके से मजबूती स्ट्रेंदनिंग एक्सरसाइज करवाएंगे जिससे की वो लोड बरा दो खुरादे तो मिजाएंगे तो आपको लाइज सबाएंगे इनकी एक्साइजिस कराएंगे और कुछ केसिश में यह आपको रेस्ट भी करने की बोलेंगे और जिससे आपको यह अराम मिलेगा जो तरपी मोडेलेटी की बात करें तो अल्त्रसाउंड थरपी होता है लगाते हैं टेंस मशीन बोलते हैं उसको वहती फायदेमंद होता है और उसके साथ में एक्सराइज और होट फर्मेंटेशन करते हैं ताकि मसल का रिलेक्स हो तो उम्मीद करता हूं कि आपको जब कभी भी दर्द हो तो आप एक बार इस विशह में ज़रू सोचे कि क्या यह आपका लंबर स्पॉंडलाइटिस के वज़े से है या आर्थाइटिस के वज़े से या फिर यह एक पारिफॉर्मिस सिंड्रोम है इसको हम इसली टीक कर सकते हैं बीना कोई दवा खाये बीना कोई सर्जेरी के विए थैंक यू झाल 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 झाल